अड़तालीस घंटों में इन क्षेत्रों में भारी बारिश। दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्तों नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के लेटेस्ट और ताजा अपडेट की। मौसम विभाग लेटेस्ट अपडेट जारी कर दिया है और मौसम विभाग के अनुसार अड़तालीस घंटों में देश के इन क्षेत्रों में भारी बारिश की संभावनाएं जताई गई है। तो चलिए जान लेते हैं इसे विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। दोस्तों, मध्य प्रदेश में भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, गुना में आज भी होगी भारी बारिश। मध्य प्रदेश में मानसूनी बारिश लगातार जारी है, जहां पूरे राज्य में भारी से बहुत भारी वर्षा हो रही है। इन बारिश का श्रेय जाता है निम्न दबाव के क्षेत्र को, जो कि लगातार पिछले कुछ दिनों से मध्य प्रदेश पर बना हुआ है। साथ ही राजस्थान और दिल्ली में भी जो है बारिश शुरू हो चुकी है और अड़तालीस घंटे में कुछ क्षेत्रों में भारी बारिश हो सकती है। चौबीस घंटों के अंतराल में बुधवार को साढ़े आठ बजे से जबलपुर में 200 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई, गुना में 122 मिलीमीटर, शाजापुर में 106 मिलीमीटर, पंचमढ़ी में निन्यानवे मिलीमीटर, सतना में छियानवे, टीकमगढ़ में इक्यासी, सागर में नेवासी, भोपाल में उनसाठ और झांसी में उनसाठ, रायसेन में छप्पन, होशंगाबाद में पचपन, उज्जैन में बयालीस और इंदौर में बयालीस मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। बारिश का दौर अभी खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि हमें उम्मीद है कि 15 अगस्त को मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में चालू रहेगी बारिश लगभग लगभग रात्रि तक, और निम्न दबाव का क्षेत्र आगे पश्चिमी चला जाएगा और अब उत्तर मध्य प्रदेश और उत्तर मध्य प्रदेश के अलावा मध्य उत्तर प्रदेश के निकटवर्ती क्षेत्रों में चिन्हित किया गया है। यानी कि अब जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से मानसून है वह उत्तरी भाग की ओर जाएगा और वहाँ पर जो है भारी बारिश होने की संभावनाएं बनी हुई है। पश्चिम में जाने के कारण पूर्वी मध्य प्रदेश में बारिश का काफ़ी कम हो जाएगी, लेकिन पश्चिमी मध्य प्रदेश में भारी बारिश जारी रहेगी, साथ ही उत्तरी क्षेत्र में भी। इसके अलावा इस सिस्टम से मानसून ट्रफ को अपनी स्थिति के दक्षिण में रखा है और यह ग्वालियर और निम्न दबाव के क्षेत्र के केंद्र के माध्यम से गुजर रही है। इसलिए ग्वालियर, इंदौर, नीमच, उज्जैन, भोपाल, रतलाम, गुना, शिवपुरी और शाजापुर जैसी जगहों पर मध्यम से भारी वर्षा दर्ज की जा सकती है, जिससे कुछ जगहों पर बहुत भारी बारिश हो सकती है। इस दौरान सीधी, रीवा, सतना, जबलपुर, उमरिया, दमोह, मंडला में भी कुछ स्थानों पर भारी बारिश देखी गई है। सोलह अगस्त तक निम्न दबाव का क्षेत्र पश्चिम में खिसक जाएगा। इसके कारण पश्चिम मध्य प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश होगी और कुछ जगहों पर भारी वर्षा भी हो सकती है, लेकिन पूर्वी क्षेत्र में मौसम जो है शुष्क रहेगा। बात करें सत्रह अगस्त की, तो इस तरह पूरा मौसम सूखा होगा और जिससे पारा बढ़ेगा, गर्म और उमस से भरे मौसम में वापसी होगी। यानी कि सत्रह अगस्त तक मध्य प्रदेश में जो है मौसम खुल जाएगा। तो लेटेस्ट।